हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। ट्रायंगल्स परिवार में, यानी ट्रायंगल्स के सेट में equilateral triangles बड़े क्यूट होते हैं और इसीलिए इन पर बने प्रॉब्लम्स भी चैलेंजिंग हो, भी होते हैं और आसान भी। तो आइए ऐसे ही एक equilateral triangle के प्रॉब्लम पर डिस्कशन करते हैं और आप चाहें तो वीडियो पॉज करके पहले खुद एक ट्राई कर सकते हैं। दिए गए डायग्राम में ए बी सी एक अननोन साइड लेंथ की equilateral triangle है, जिसके इंटीरियर में ए पी क्यू एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, जिसका base P Q two centimetre है। प्रॉब्लम में दिया है कि ए बी सी एक equilateral triangle है और ए पी क्यू उसके इंटीरियर में एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, जिसकी sides seven A P seven और ए क्यू सेवन है। पी बी सेवन और क्यू सी सेवन दिया हुआ है। हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है, मतलब ट्रायंगल का साइड, equilateral triangle का साइड ढूंढना है। तो ये पहले से डायग्राम मैंने इतना ऑलरेडी बना के रखा था। करना क्या है कि मैं वर्टेक्स ए से इस पी क्यू पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा और ड्रॉ करते हुए इस लाइन को आगे एक्सटेंड कर दूंगा। तो मान लो कि ये डी है, इसकी ज़रूरत नहीं है, पर पॉइंट डी मान लेता हूँ। अब ये पी क्यू टू सेंटीमीटर दिया है, जब मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा वर्टेक्स ए से पी क्यू पर, तो इस पी क्यू को बाइसेक्ट करेगा, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल में परपेंडिकुलर ड्रॉ करने पर बेस बाइसेक्ट होता है और ये एंगल भी इसके इक्वल होगा। ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स हैं, क्योंकि seven seven x seven seven x, तो by side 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 test these two triangles are congruent. और अगर ये कॉन्ग्रुएंट हैं तो ये एंगल इसके इक्वल और फिर यहाँ पर ये एंगल इसके इक्वल, इसका मतलब है कि ये पूरा एंगल यहाँ से यहाँ तक इस एंगल के इक्वल होगा। यहाँ पर अगर ये एंगल ये एंगल इक्वल हो गए तो ये perpendicular bisector of this B C, ये इसका भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा, और ये 90 है इस बी सी के साथ और वही ये भी 90 है इस पी क्यू के साथ। इसका मतलब है कि पी क्यू और बी सी ये दोनों पैरेलल लाइंस हो गई, और ये पैरेलल लाइंस हो गई तो मैं पी क्यू को एक्सटेंड कर देता हूँ यहाँ ऐसे, और ये साइड में क्यू पी को इधर एक्सटेंड कर देता हूँ ऐसे, तो ये लाइन इसके पैरेलल हो गई। अब ये 60 है तो ये भी 60 हो जाएगा, ये भी 60 हो जाएगा, ये तो 60 है ही, तो ये वो वाला ट्रायंगल भी equilateral triangle हो गया। इसका नाम लिख पॉइंट का एम और ये पॉइंट एन।
तो ए एम एन ये भी equilateral triangle हुआ, यानी A M is equal to A N. तो ए एम और ए एन, अगर मैं इसकी लेंथ को ए ले लूँ, यानी A M length is A N length is A, तो ए एम लेंथ भी ए होगा और फिर एम एन भी ए होगा। अब हम देखते हैं कि ये ट्रायंगल देखते हैं, ये वाला ट्रायंगल, दिस ट्रायंगल, ये जो ट्रायंगल है, ये वाला ट्रायंगल देखते हैं। इस ट्रायंगल में क्या सिचुएशन है कि ये वन है, ये सेवन है, ये नाइन्टी है। तो बाय पाइथागोरस थ्योरम मान लो ये एच है, तो this will be under root of forty eight और जो फोर रूट थ्री के इक्वल होगा। ये ट्रायंगल में ये फोर रूट थ्री मिल गया ये वाला। अब ए एम और ये वाला ट्रायंगल लेते हैं, दिस वन, इसका नाम अगर ओ है तो ए ओ एम। तो उसमें हम क्या करेंगे, वो वाला ट्रायंगल यूज करके ये वाला, यहाँ पर ए है, एम, और मान लेते हैं कि ये ओ है, ये मिल चुका है फोर रूट थ्री, और ये है अपना ए, हमें ए फाइंड करना है, ये सिक्सटी डिग्री है। तो एक थर्टी सिक्सटी नाइन्टी थ्योरम होता है, उसके थ्योरम से सिक्सटी डिग्री के सामने की जो साइड होगी वो हाइपोटेन्यूज की root three by two times होगी और थर्टी डिग्री के सामने की साइड हाइपोटेन्यूज की हाफ होगी, यानी A O is equal to A into root three by two और M O is equal to half A यानी ए बाई टू। तो ये यहाँ पर ए फोर रूट थ्री जो है वो हाइपोटेन्यूज की root three by two times है, तो ये root three root three cut हो गया, तो ए हो गया एट, और ये M O half, half of A, तो यानी कि ये ए बाई टू और ये A root three by two, तो ये एम ओ फोर हो गया। अब अगर एम ओ फोर है, यहाँ से यहाँ तक ओ है यहाँ, और ये पी ओ वन है, तो M P is equal to four minus one is three, यहाँ से यहाँ तक ये थ्री बन गया। अब कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ से अगर ये आइसोसेलिस ट्रायंगल है इस तरह से, मान लो ये वाला ट्रायंगल यहाँ पर ले आता हूँ मैं, ऐसे है, और अगर मैं यहाँ से इस पर परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दूँ, क्योंकि ये सेवन सेवन है, तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ से मैं परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया। अब क्योंकि ये सिक्सटी है और ये थ्री है और ये थर्टी होगा, सिक्सटी नाइन्टी थर्टी, तो थर्टी सिक्सटी नाइन्टी थ्योरम से यूज़ करेंगे तो थर्टी डिग्री के सामने की साइड हाइपोटेन्यूज की हाफ होगी, यानी ये होगा वन पॉइंट फाइव, थ्री का हाफ। ए एम पूरा एट है और ये वन पॉइंट फाइव आया, तो इस और ये बाइसेक्ट करता है, ये पूरा एक्स बाई टू है यहाँ से यहाँ तक, तो एक्स बाई टू कितना आ गया, eight minus one point five, that is six point five. So therefore x is equal to thirteen centimeter. यही equilateral triangle की साइड है अननोन, तो x की value thirteen centimetre. Thank you for watching this video and for your support.